हरिद्वार की पतंजलि योगपीठ के महामंत्री आचार्य बालकृष्ण को संयुक्त राष्ट्र संघ की संस्था USDGN ने बड़ा सम्मान दिया है। आचार्य बालकृष्ण को स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम करने के लिए विश्व के 10 प्रभावशाली लोगों में चुना गया। कल शाम को स्विट्जरलैंड के जिनेवा स्थित संयुक्त राष्ट्र संघ के USDGN मुख्यालय में आचार्य बालकृष्ण को सम्मानित किया गया। इस मौके पर आचार्य बालकृष्ण ने संस्कृत में भाषण देकर देश का गौरव भी बढ़ाया। योग गुरु बाबा रामदेव ने इसे पतंजलि योगपीठ ही नहीं बल्कि पूरे देश के लिए एक ऐतिहासिक और गौरवशाली क्षण बताया। बाबा रामदेव ने कहा कि आचार्य बालकृष्ण शुरू से ही आयुर्वेद को होम्योपैथी और एलोपैथी की तरह मान्यता दिलाने में लगे हुए हैं और इसका लोहा संयुक्त राष्ट्र संघ ने भी माना। आयुर्वेद न केवल संक्रामक रोगों बल्कि आज विश्व में तेजी से फैल रही डायबिटीज और हाई ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियों के लिए भी कारगर विकल्प है और पतंजलि योगपीठ आयुर्वेद को मान्यता दिलाने में लगातार तत्पर है। लिहाजा पतंजलि योगपीठ के आचार्य बालकृष्ण को मिला यह सम्मान आने वाले दिनों में आयुर्वेद को विश्व के पटल पर स्थापित करवाएगा।
स्विट्जरलैंड के जिनेवा में कल श्रद्धेय आचार्य श्री ने योग, आयुर्वेद और भारतीय जीवन पद्धति पर कल संस्कृत में भाषण दिया। यूएन के हेड ऑफिस में श्रद्धेय आचार्य श्री का सम्मान हुआ और यूएन की ही सहयोगी संस्था United Nations Sustainable Development Goals ने हेल्थ के सेक्टर में वर्ल्ड के रिनाउंड लोगों को पहली बार सम्मानित किया है।
samvaad365 के लिए हरिद्वार से नरेश तोमर की रिपोर्ट।